IOC का चार्ट का स्ट्रक्चर है ना थोड़ा वीक देखने को मिल रहा है, चार्ट का स्ट्रक्चर अच्छा नहीं है, ठीक है। अब बड़ी टाइम फ्रेम का पहले चार्ट का स्ट्रक्चर देख लेते हैं। तो देखो पीएसयू कंपनियों में भी है ना कोई पैसा बना ही नहीं है, कोई पैसा नहीं बना है, राइट। तो डिविडेंड के लिए बाय कर रहे थे PSU stocks previously, right, but अभी डिविडेंड भी टैक्सेबल है और जो भी टैक्स स्लैब में आते हो उसके अंदर ही आपको टैक्स पे करना होता है। So dividend is not the good option, right, as per the new tax slab policy और नई जो हमारे वित्त मंत्री है, राइट, फाइनेंस मिनिस्टर, जिस तरह से नया पॉलिसी ला रहे हैं उसमें डिविडेंड में मज़ा नहीं है गाइस, करेक्ट। फिर भी है ना वो एफडी वाले लोग जैसे है, मोह छूटता ही नहीं है ना, पकड़ के रखो भाई, हमको क्या है, राइट। जो लेकिन जो सच है वो सच है, राइट। IOC का चार्ट है ना थोड़ा वीक देखने को मिल रहा है और एक्सपेक्टेशन ऐसी है कि एटी, एटी नाइन रुपीज़ के नीचे जैसे ही सस्टेन करना चालू कर दिया ना, गिरावट और थोड़ी बढ़ सकती है। तो मेरे हिसाब से IOC के अंदर अगर शॉर्टिंग पोजीशन भी अगर किसी को बनानी है ना तो 89 रुपीज़ को पहले ब्रेक होने का आपको वेट करना पड़ेगा। 89 रुपीज़ के नीचे नीचे चला जाता है ना स्टॉक, तो बिंदास से शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी आप ढूंढ सकते हो। पुट में भी काम करना है तो आप काम कर सकते हो, ठीक है, बट कब? 89 के नीचे। अब समझो कि यहाँ से स्टॉक्स लोअर लेवल नहीं दिखाता है और स्टॉक यहाँ से ऊपर की डायरेक्शन में चलने लगता है, राइट। सो रिवर्सल के साइन कब दिखाई देंगे हमें? जब ये स्टॉक्स 93 के ऊपर का क्लोजिंग देगा उसके बाद। लेकिन जब तक 93 के ऊपर का क्लोजिंग नहीं देता है तब तक हमें इस स्टॉक के अंदर कोई भी बाइंग का सोचना ही नहीं है, राइट। तो बाइंग का सोचना कब है? जब 93 के ऊपर निकले ना उसके बाद। हाँ, 93 के ऊपर एक बार अगर ये निकल गया ना तो इस बार फिर आपको 100 रुपीज़ तक का मूव आपको आने वाले दिनों में देखने को मिल सकता है। तो अगेन उस टाइम पे भी आपको किसी को कॉल ऑप्शन में भी काम करना है तो काम करना पड़ेगा। बट इन बिटवीन क्या है, 103 to 89 rupees no trading range है। क्या है? No trading range. अब जो स्मार्ट प्लेयर है उसको ऑप्शन सेलिंग भी करना है, प्रीमियम मीटिंग खाना है, प्रीमियम खाना है तो क्या करना पड़ेगा?
ऊपर की साइड पे कॉल पुट जो रेंज बताया है उस तरह से ऑप्शन सेलिंग भी कर सकते हो ना आप, समझ में आया कि नहीं? उसी रेंज में रहा तो प्रीमियम घर में आ जाएगा। Are you getting me? So देखो, ऑप्शन में काम करना बहुत ही इजी है। ओनली थिंग इज कि आपका व्यू एकदम क्लियर होना चाहिए कि मुझे यही करना है और यही लेवल के ऊपर मैं करूँगा, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया पुट लेना है, पुट कब लेना है, 89 के नीचे सस्टेन करना चालू करें, उसके बाद लोअर साइड के डोर ओपन हो जाएंगे और उस टाइम पे पुट ऑप्शन में काम करोगे तो अच्छा पैसा बन जाएगा। और ऊपर की साइड अगर निकलना स्टार्ट करता है, 93 के ऊपर कंफर्मेशन लेवल है, रिवर्सल पॉइंट है, तो रिवर्सल पॉइंट के ऊपर अगर काम करना है, कैश में करना है तो भी कर सकते हो, और फ्यूचर में काम करना है, कॉल ऑप्शन लेना है, नेकेड कॉल ऑप्शन लेना है, तो आप 93 का कॉल ऑप्शन भी ले सकते हो, राइट। सो जिस तरह से बता रहा हूँ उस तरह से आप लोग काम कीजिएगा दोस्तों।